हाथों में चूड़ी, माथे पर बिंदी, होठों पर लिपस्टिक और बालों में गजरा। पहली नज़र में पहचान पाना भी मुश्किल है कि ये rajpal yadav हैं। राजपाल ने अपने इस ट्रांसजेंडर लुक से Bollywood में तहलका मचा दिया है। हर तरफ राजपाल का ये naya avtaar छाया हुआ है। अपने फिल्मी करियर में राजपाल ने एक से बढ़कर एक रोल किए हैं, लेकिन ऐसा पहली बार होने जा रहा है जब राजपाल ने ऐसा मुश्किल रोल चुना है जिसे करने से हर एक्टर कतराता है। Bollywood में अभी तक किसी भी सुपरस्टार ने ट्रांसजेंडर का रोल नहीं किया है। कॉमेडी में तो राजपाल आज के दौर के सबसे बड़े एक्टर हैं। हालांकि पिछले कुछ वक्त से राजपाल को Bollywood में नज़रअंदाज किया जा रहा है। उन्हें बहुत ही कम फिल्मों में रोल मिल रहे हैं और शायद इसी वजह से राजपाल ने अपने साथ ऐसा एक्सपेरिमेंट किया है जिसे देखकर लोग भी चौंक गए हैं। राजपाल का ये लुक उनकी आने वाली फिल्म अर्ध का है। फिल्म की कहानी एक ट्रांसजेंडर की है जिसकी पर्सनल लाइफ को लोग पहली बार पर्दे पर देखेंगे। कैसे वो अपने पैदा होने से लेकर मरने तक घुट-घुट कर जीते हैं, कैसे उन्हें समाज धुतकारता है, कैसे उन्हें नौकरी नहीं दी जाती है, उन्हें पढ़ने से रोका जाता है, उन्हें समाज से बिल्कुल अलग कर दिया जाता है। ट्रांसजेंडर्स के साथ होने वाली ये सब चीज़ें लोग पहली बार पर्दे पर देखेंगे। राजपाल की यही खासियत है कि जब भी उन्होंने लीक से हटकर काम किया है तो उसमें उन्होंने एक मिसाल ही पेश कर दी है। फिल्म जंगल में साइको विलन का किरदार हो या अंडर ट्रायल में खूंखार बाप का रोल हो, राजपाल ने अपने हर रोल से सबको चौंका दिया है और कॉमेडी में तो राजपाल का कोई जवाब ही नहीं है। rajpal yadav की ये फिल्म जल्द ही रिलीज होने वाली है। फिल्म में उनके साथ रुबीना दिलैक और हितेन तेजवानी भी हैं। राजपाल की इस फिल्म से लोगों को बहुत उम्मीदें हैं। अब देखते हैं कि राजपाल इसमें क्या धमाका करेंगे। फिलहाल आपको कैसा लगा rajpal yadav का यह नया लुक, हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।